दिसंबर का महीना खत्म होने वाला है और नए साल की शुरुआत हो रही है। नए साल के मौके पर दिल्ली एनसीआर के इलाकों में ठंड ने भी अब दस्तक दे दी है। एक और जहां पहाड़ों पर बर्फबारी शुरू हो गई है, वहीं मैदानी इलाकों में अब कोहरा छाया हुआ है। कोहरे की चादर से पूरा मैदानी इलाका ढक गया है। इस वक्त दस बज रहे हैं और हम इंडिया गेट पर मौजूद है, लेकिन मेरे पीछे इंडिया गेट को देख पाना मुश्किल है। यहाँ पर विजिबिलिटी बहुत कम है। आलम यह है कि अभी भी सड़कों पे जो गाड़ियां चल रही है उनकी हेडलाइट के साथ उनकी पार्किंग लाइट भी ऑन है, क्योंकि विजिबिलिटी बिल्कुल ना के बराबर है। मौसम विभाग की माने तो सुबह कई इलाकों में विजिबिलिटी 25 मीटर, तो कुछ इलाकों में ये 50 मीटर था, वहीं कहीं-कहीं विजिबिलिटी शून्य बनी हुई थी। मौसम विभाग का ये भी कहना है कि आलम सिर्फ दिल्ली एनसीआर का नहीं है, बल्कि बाकी इलाके, चाहे वो पंजाब हो, हरियाणा हो, राजस्थान हो, उत्तर प्रदेश के कुछ इलाके, मध्य भारत के इलाकों में भी फॉग का यही हाल है। और इस वक्त इंडिया गेट पर लोग जरूर आए हुए हैं घूमने। एक और जहां मौसम बहुत ठंडा हुआ है, लोग घरों से बाहर निकले हैं। मौसम ठंडा है दिल्ली का, लेकिन मैं देख रही हूँ इंडिया गेट पर जो भीड़ होती है वो आज भी मौजूद है। इंजॉय कर रहे हैं वेदर?
जी जी बिल्कुल।
कहाँ से आप? दिल्ली से?
नहीं, दिल्ली से नहीं आए हम तो लखनऊ से आए हैं।
लखनऊ नवाबों का शहर और यहाँ राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में मौसम कैसा लग रहा है दिल्ली
बहुत एकदम अच्छा लग रहा है मौसम यहाँ। हमारे यहाँ तो बहुत अभी गर्मी है, लेकिन यहाँ अच्छा मौसम लग रहा है।
का? ऐसा लग रहा है कि पहाड़ों पे आ गए, Hills Station जैसी ये वाइब्स आ रही है।
बहुत सुंदर लग रहा है यहाँ पे।
आप बताइए, लखनऊ से घूमने आई हैं, अभी दिल्ली का मौसम कैसा लग रहा है?
अच्छा है।
कितना एंजॉय कर रही हैं? लखनऊ में क्या इस तरह का मौसम रहता है? हालांकि कोहरा तो वहां पर भी होता है, तो यहाँ का मौसम कैसे अलग लग रहा है?
जी। अच्छा लग रहा है।
अच्छा, एक सवाल फिर आपसे, दिल्ली की ठंड के लिए बहुत जानी जाती है, कहते हैं दिल्ली की ठंड बहुत फेमस है, कई गाने बन गए अब इस पर।
कई कई दिन से यहाँ पर ठहरे हुए हैं, पर मुझे थोड़ा सा ठंडा आज लगा है।
यानी अब इंजॉयमेंट हो रही है, वो जो दिल्ली वाली सर्दी होती है
अभी नहीं पड़ी मुझको लग रहा है। लोग झूठे कह लोग झूठे कह रहे हैं ठंडी पड़ती, ठंडी तो नहीं मुझे लग रही है कोई।
अभी और पड़नी चाहिए। ले,
नॉर्मल ठंडी है, नॉर्मल है, इतना तो चाहिए करेंगे।
बिल्कुल। और यहाँ पीछे भी आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि किस तरह से धीरे-धीरे अब जो लोग घूमने इंडिया गेट आते हैं वो पहुंच रहे हैं। मौसम विभाग का कहना है कि नए साल के मौके पर जहां एक ओर पहाड़ों पर बर्फबारी होगी, वहीं मैदानी इलाकों में भी इसका असर देखने को मिल सकता है। वहां बर्फबारी के साथ हल्की फुल्की बारिश मैदानी इलाकों में ठंड बढ़ा सकती है। लेकिन फिलहाल जो आलम है वो ये है कि दिल्ली एनसीआर के साथ जो पड़ोसी राज्य हैं वहाँ कोहरा बहुत घना है। कोहरा इतना घना है कि विजिबिलिटी बहुत कम है। और अब इसको लेकर आईएमडी ने एक अलर्ट भी जारी किया है कि आप अगर अपने घरों से बाहर निकलते हैं तो गाड़ी बहुत सावधानी से चलाएं, क्योंकि इस कोहरे का असर एक और जहां यातायात पे पड़ेगा, विमानों पे पड़ेगा, वहीं आपकी सेहत पर भी पड़ सकता है। और ये ही जो डेंस फॉग है ये एक्सीडेंट को भी न्योता देती है, इसलिए बहुत सावधानी से गाड़ी चलाएं और इस कोहरे में अपना और अपने परिवार का ध्यान रखें, क्योंकि ये तस्वीरें अभी तीन से चार दिन और बढ़ने वाली है।